Hello everyone, welcome back to my channel. So इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं example 5.1 और इसको बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे ताकि आप लोग का जो भी मिसकंसेप्शंस हों या जो भी चीज़ें आप लोग को नहीं आती हों वो आप लोग को ईजिली क्लियर हो जाए। सो, देखिए एग्जाम्पल 1.5 क्या कहता है, a random variable x has the following probability function. तो देखिए इसका जो प्रोबेबिलिटी फंक्शन है उसमें ये दिया हुआ है कि अगर x हमारा वैल्यू लेता है 0 1 2 3 4 अप टू 7, तो हम लोगों ने देखिए लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि random variable क्या होता है, डिस्क्रीट random variable को डिस्कस किया था। तो मैंने आपको बताया था कि डिस्क्रीट random variable जो है वो काउंटेबल नंबर ऑफ वैल्यूज़ लेता है जिसको आप काउंट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि x जो है वो वैल्यू ले रहा है 0 1 2 3 5 6 7 करके, और उनके करस्पॉन्ड जो आपका pmf है दैट इज़ पी एक्स, जिसको हम लोग पी एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं, तो उसकी वैल्यू है 0 के 2 के 2 के, ऐसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे देखिए जो फर्स्ट आपका क्वेश्चन है, हम लोग को यहाँ पे के की वैल्यू फाइंड करनी है। तो आप लोग को अगर याद हो तो मैंने वहाँ पे एक आपको पॉइंट बताया था कि अगर हम लोग इस ये जो हमारा प्रोबेबिलिटी दी होती है या जो pmf दिया है उसका हम लोग समेशन कर दें और उसकी वैल्यू 1 आ जाए तो हम लोग कहते हैं कि ये pmf है हमारा। तो देखिए pmf की ये कंडीशन हम लोग लेके चलें और हम लोग के की वैल्यू फाइंड कर लें, तो देखिए ये किस तरह से पॉसिबल है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि देखिए x की जो वैल्यू है वो 0 से 7 जा रही है, तो यहाँ पे हम लोगों ने x की रेंज रख ली। देन यहाँ पे देखिए जो हमें पी एक्स की वैल्यू है यहाँ पे वो रखनी होगी और ये होगा इज इक्वल टू 1। तो देखिए सबसे पहले x की यहाँ पे रेंज रख लें, तो x की वैल्यूज़ देखिए यहाँ पे 0 पे गिवन है, x की वैल्यू 1 पे गिवन है, x की वैल्यू 2 पे, देन x की वैल्यू 3 पे, देन x की वैल्यू 4 पे गिवन है, देन x की वैल्यू 5 पे, देन x की वैल्यू 6 पे, देन x की वैल्यू 7 पे गिवन है। अब इज इक्वल टू 1 हम लोग लेके चल रहे हैं। अब देखिए जो लोग ऑलरेडी ISS की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा ईजी है, बट जो लोग ग्रेजुएशन में हैं तो उन लोगों के लिए ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है और वो लोग इस वीडियो को मिस बिल्कुल ना करें। तो देखिए यहाँ पे ये चीज़ मैंने यहाँ पे इसको लिख दी है। अब इसके अकॉर्डिंग देखिए जब x की वैल्यू 0 थी तो पी एक्स की वैल्यू उसके करस्पॉन्ड आप लोग देख रहे हैं क्या है, 0 है। जब x की वैल्यू 1 थी तो यहाँ पे पी एक्स की वैल्यू उसके करस्पॉन्ड k थी तो मैंने k लिख दी। जब x की वैल्यू 2 थी तो यहाँ पे पी एक्स की वैल्यू क्या थी, 2k थी। तो देखिए इन सभी के करस्पॉन्ड जो वैल्यू हमें गिवन है उस वैल्यू को मैंने कर दिया है substitute, plus two k square then plus seven k square plus k is equal to one. अब देखिए इन सबको हमें करना है एडिशन। जब हम इसको ऐड करेंगे तो देखिए ten k square plus nine k minus one is equal to zero के फॉर्म का आ जाएगा। अब आप लोग को इसको फैक्टराइज करना है। जब आप लोग इसको फैक्टराइज कर लोगे तो आप लोग देखोगे ten k minus one k plus one is equal to zero and k की वैल्यू जो आ रही है वो आपकी वन अपॉन टेन आ रही है और k is equal to minus one. तो देखिए माइनस निगेटिव वैल्यूज़ हम लोग नहीं लेते हैं तो हम लोग लेंगे हमेशा पॉजिटिव वैल्यू। तो k की वैल्यू जो है वो आ गई है 10।
इसका मतलब इस कंडीशन को यूज़ करके, ये जो इसकी एक रिमार्क हम लोगों को पता था pmf का, तो उस रिमार्क को यूज़ करके हम लोगों ने यहाँ पे के की वैल्यू फाइंड कर ली है। अब अगर देखिए आप लोगों को क्रॉस चेक करना है कि के की वैल्यू वन बाई टेन जो है वो सही है या नहीं है, तो इस के की वैल्यू आप लोग क्वेश्चन में जो सारी वैल्यूज़ आपकी पी एक्स की गिवन है तो उस जगह पर आप लोग यहाँ पे के की वैल्यू रख के उसका आप लोग एडिशन करके देख सकते हो। तो अगर एडिशन करने पर वन आ जाती है वैल्यू, इसका मतलब ये के की वैल्यू आपकी करेक्ट है। तो ये आप लोग के लिए होमवर्क है, आप लोग इसको क्रॉस चेक करके ज़रूर देखिएगा। अब देखिए जो सेकंड वाला पार्ट है इसका, सेकंड पार्ट कह रहा है कि आपको इवेल्युएट करना है। तो कुछ वैल्यू जहाँ पे गिवन है, probability x is less than six, then probability x is greater than equal to six and probability x lies between zero से फाइव। तो इन वैल्यू, इन सब की आपको वैल्यूज़ फाइंड करनी है। तो ये भी देखिए बहुत ज़्यादा इजी है। अब अगर आपको probability x is less than six find करना है तो इसका मतलब सिक्स से पहले वाली वैल्यूज़ लेनी है, मतलब कि एक्स जो है वो आपका वैल्यू लेगा ज़ीरो, देन एक्स आपका वैल्यू लेगा वन, देन एक्स जो है वो आपका वैल्यू लेगा टू, देन ये लेगा आपका वैल्यू थ्री, तो ये लेगा आपका वैल्यू फोर एंड ये लेगा आपका वैल्यू फाइव। बिकॉज सिक्स से लेस तक ही हमें रहना है तो इसलिए हमने यहाँ तक वैल्यूज़ लिख ली। अब देखिए मैंने एक्स इक्वल टू थ्री लिख दिया, मैं यहाँ पे एक्स इक्वल टू फोर भी लिख सकती थी, बट मैंने डायरेक्टली फोर सब्सटीट्यूट कर दिया, ये गलत नहीं है, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो मैं इसको भी थ्री लिख सकती थी यहाँ पे, डायरेक्ट यहाँ पे मैं टू भी लिख सकती थी। इसका मतलब यही होता है कि यहाँ पे एक्स की वैल्यू जो है वो फोर है। अब देखिए इनकी वैल्यूज़ हम लोग जब यहाँ से सब्सटीट्यूट कर लेंगे, अब आप क्वेश्चन में आप लोग को देखिए के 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 फॉर्म में दिया, बट के की वैल्यू यहाँ पे हम लोग वन बाई टेन यूज़ करेंगे। तो जब हम लोग वन बाई टेन यूज़ करेंगे तो इसकी वैल्यू तो देखिए जीरो ही हो जाएगी। देन जब के रखेंगे तो वन बाई टेन हो जाएगी, देन जब इसकी वैल्यू रखेंगे तो ये टू बाई टेन हो जाएगी। इस तरह से सारी वैल्यूज़ हम लोग रखेंगे तो लास्ट वाली वैल्यू में जब हम लोग स्क्वायर करेंगे तो कुछ इस तरह से आएगी वैल्यू, और इन सभी वैल्यूज़ का जब हम लोग सम कर लेंगे तो एटी वन अपॉन हंड्रेड के फॉर्म में आ जाएगी। अब सिमिलरली देखिए आपको जब ये वाला फॉर्म निकालना है तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं। देखिए probability x is greater than equal to six है, तो इसके दो तरीके हो सकते हैं कि आपको सिक्स से ग्रेटर जाना है। इसका मतलब सबसे पहले तो इक्वालिटी लगी तो x is equal to six भी वैल्यू लेगा and probability x is equal to seven भी वैल्यू लेगा। तो यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं, देखिए एक्स जब सिक्स है तो उस पर वैल्यू दी हुई है आपको टू के स्क्वायर, तो देखिए अभी मैं ऐसे ही लिख रही हूँ two k square then plus इस पर यहाँ पे वैल्यू दी हुई है आपको सेवन के स्क्वायर प्लस के, के की वैल्यू हम लोगों ने निकाली हुई है वन अपॉन टेन, ये स्क्वायर हो जाएगा seven then one upon ten का स्क्वायर हो जाएगा प्लस वन अपॉन टेन। तो इसको जब आप लोग सॉल्व कर लोगे तो यहाँ से आप लोगों को इसकी वैल्यू जो है वो फाइनली मिल जाएगी नाइनटीन अपॉन हंड्रेड। एक तो तरीका ये हो गया, ठीक है। एक तरीका आपका बुक में दिया हुआ है इसका कि probability x is greater than equal to six है, तो उसको आप लोग लिख सकते हो One minus probability x is less than six. Okay, because देखिए ग्रेटर देन पे ये वैल्यू है तो उसको वन माइनस लेस देन पे करके हम लोग इस तरह से इसको लिख सकते हैं। तो ऐसा हम लोगों ने क्यों किया, बिकॉज हम लोगों ने इसकी वैल्यू ऑलरेडी यहाँ से निकाली हुई थी, तो हमें पता चल गया कि one minus eighty one upon hundred जब हम लोग करेंगे तो यहाँ से हमारा वैल्यू नाइनटीन अपॉन हंड्रेड आ जाएगी। तो यहाँ से ये भी ईजिली आपकी वैल्यू निकल जाएगी। अब देखिए ये जो है आपका प्रोबेबिलिटी एक्स लाइज बिटवीन ज़ीरो से फाइव, तो ये भी ईजिली आप लोग निकाल सकते हो। यहाँ पे देखिए एक्स आपकी वैल्यू लेगा वन, बिकॉज यहाँ पे देखिए दोनों में इक्वालिटी नहीं लगी है, तो ना ही ज़ीरो लेगा, ज़ीरो से बड़ी लेगा, मतलब वन ले लेगा, एक्स जो है वैल्यू टू ले लेगा, एक्स जो है वैल्यू थ्री ले लेगा एंड एक्स जो है वैल्यू वो फोर ले लेगा। फाइव इसलिए भी नहीं लेगा क्योंकि फाइव में भी क्वालिटी नहीं लगी है। तो इसके अकॉर्डिंग आप लोग यहाँ से वैल्यूज़ रख के उसको ऐड करके उसका आंसर निकाल सकते हैं। तो आई होप कि ये वाला जो है ये आप लोग कर लेंगे, ये आप लोग के लिए होमवर्क है। अब देखिए जो पार्ट थर्ड है इसका, देखिए जो इसका पार्ट थर्ड है वो हमें कहता है कि probability x is less than equal to a है, और मतलब कि x is less than equal to a greater than half. यहाँ पे बोल रहा है हमें मिनिमम वैल्यू ए की फाइंड करनी है, मतलब ए की ऐसी वैल्यू हमें फाइंड करनी है जिसके लिए जो प्रोबेबिलिटी है उसकी वैल्यू वहाँ पे मतलब ग्रेटर देन हाफ हो जानी चाहिए। तो ये वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो देखिए इसके लिए सबसे पहले हम लोगों को distribution function मतलब कि कैपिटल एफ एक्स के फॉर्म में लिखेंगे, बिकॉज हम लोगों को पता है, मैंने आपको पिछली वीडियोज़ में बताया था कि एफ एक्स की वैल्यू जो होती है probability x is less than equal to x के फॉर्म में होती है। तो देखिए यहाँ पे ये इसी फॉर्म का दिख रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पे हम लोग distribution function को फाइंड करेंगे। तो देखिए distribution function को फाइंड करने के लिए देखिए यहाँ पे मैंने स्क्रीनशॉट आप लोगों को लगा दिया है जैसा कि बुक में गिवन था। तो देखिए सबसे पहली वैल्यू हमारी ज़ीरो थी तो ज़ीरो हमने सब्सटीट्यूट कर दिया। देन उसके बाद आपकी के की वैल्यू देखिए क्या थी, वन अपॉन टेन थी, तो वन अपॉन टेन सब्सटीट्यूट कर दी, ठीक है। अब देखिए हमारी जो वैल्यूज़ होती हैं पिछली वाली वैल्यूज़ ऐड होती जाती हैं, तो जो सेकंड पॉइंट वाला हमें निकालना है तो सेकंड पॉइंट पे देखिए टू के वैल्यू हमारी थी, बट यहाँ पे ये वैल्यू ऐड होकर थ्री के हो जाएगी, मतलब आपको क्यूमुलेटिव distribution function आपको फाइंड करना है इसका। तो देखिए यहाँ पे जब के में टू के में के ऐड हुआ तो ये थ्री के हो जाएगा। जब देखिए ये टोटल हम जब थर्ड पॉइंट पे निकालेंगे तो देखिए ऑलरेडी टू के है ही थ्री वाले पॉइंट पे, उसमें टू के भी ऐड हो जाएगा, देन उसमें के भी ऐड हो जाएगा वन के नीचे वाला। तो जब ये सारे ही ऐड हो जाएंगे तो देखिए फाइव के हो गया। तो इस तरह से ये वैल्यूज़ हम लोगों ने फाइंड करनी है। तो अब देखिए ये वैल्यूज़ तो फाइंड हो गई, के के की वैल्यू भी हम लोगों ने रख ली है। तो उस अकॉर्डिंग अगर आप लोग यहाँ से देखें तो देखिए जो वैल्यू हमारी फोर वाली है, तो फोर वाली वैल्यू पे देखिए वैल्यू आ रही है फोर बाय फाइव, बट फोर से कम वाली जो वैल्यू है वो है आपकी फाइव बाय टेन। यहाँ पे फाइव बाय टेन की वैल्यू है, इसका मतलब है कि थर्ड वाले पॉइंट पे जो हमारा distribution function की वैल्यू आ रही है वो वन बाई टू है। जब फाइव बाई टेन को आप लोग डिवाइड करोगे तो वन बाई टू आ जाएगा। बट हमें क्वेश्चन में यहाँ पे गिवन था कि एक ही ऐसी वैल्यू जिसके लिए जो आपका ये जो distribution function है एफ एक्स, इसका मतलब उसकी वैल्यू हाफ से ग्रेटर हो जाए। तो देखिए हाफ तो हमारे थर्ड पॉइंट पे आ रही है और हाफ इस हाफ से ग्रेटर किस पॉइंट पे आ रही है, फोर्थ पे आ रही है। मतलब कि एक्स जब फोर वैल्यू लेगा तो हाफ से बड़ी हो जाएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा फोर है तो ए की वैल्यू जो है वो फोर हो जाएगी, because just third point के बाद फोर्थ ही आ रहा है और उस जगह पे ये जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन हो रही है। अब देखिए जो हमारा लास्ट वाला इसका पार्ट है पार्ट फोर, तो उसमें बोला गया है आपको कि आपको distribution function find करना है एक्स का। तो जिसका मैंने अभी आपको पिक्चर दिखाया था मैं उसकी ही बात कर रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे वो फाइंड करना है तो हम लोग उसको किस तरह से फाइंड करेंगे। तो देखिए कैपिटल एफ एक्स से इसको रिप्रेजेंट करते हैं और उसकी वैल्यू होती है probability x is less than equal to x. तो यहाँ पे अब आप लोग देख सकते हैं कि क्वेश्चन हमारा कुछ इस तरह का है। तो देखिए अगर हमें एक्स इज इक्वल टू, मान लीजिए ये एक्स है, तो x is equal to zero पे अगर हमें फाइंड करना है तो यहाँ पे जो हमारा कैपिटल एफ एक्स की वैल्यू है मैं इसको इधर लिख रही हूँ, तो वो देखिए ज़ीरो ही रहेगी। अब x is equal to अगर मैं वन की बात करूँ तो वहाँ पे आपकी वैल्यू देखिए कौन कौन सी हो जाएगी, ये ज़ीरो प्लस हो जाएगी और वन के करस्पॉन्ड जो के है वो भी प्लस हो जाएगी, और आपको पता है कि के की वैल्यू वन अपॉन टेन है तो वो आपने लिख दी। अब x is equal to two की अब आप लोग बात करोगे तो यहाँ पे देखिए x is equal to two पे आपका टू के थी और पीछे वाली जितनी है वो भी प्लस हो जाएगी। तो x is equal to one पे के थी और एक ज़ीरो वाली तो ज़ीरो देखिए हम लोग नहीं लिखते हैं, तो ये हो जाएगा टू बाई टेन प्लस ये हो जाएगा वन बाई टेन, और इसको जब हम लोग प्लस कर लेंगे तो ये हो जाएगा थ्री बाई टेन। अब सिमिलरली देखिए जब x is equal to हम लोग थ्री पे फाइंड करेंगे तो x is equal to three के करस्पॉन्ड जो हमारी वैल्यू है वो है टू के, देन प्लस टू के करस्पॉन्ड है टू के, देन वन के करस्पॉन्ड है के, देन वन के ज़ीरो के करस्पॉन्ड तो ज़ीरो है। तो देखिए जब इनका हम लोग एडिशन कर लेंगे तो देखिए ये टोटल फाइव के हो जाएगा, इसका मतलब फाइव अपॉन टेन। तो इसको सॉल्व करके आप लोग वन बाई टू भी लिख सकते हो। तो देखिए अब इसी तरह से आप लोग समझ चुके होंगे, तो जो लास्ट वैल्यू है आप लोग उसको भी फाइंड कर लोगे ईजिली। तो अब देखिए आपको इन वैल्यू से, इतनी वैल्यू से आइडिया तो हो गया होगा कि हम लोगों को वो ऐड ऐड कर करके निकालनी है और जो के की वैल्यू आई है वो हम लोगों को सब्सटीट्यूट कर देनी है। तो बस ईजिली इसी तरह से हमारा डिस्क्रीट distribution function जो है वो निकल आता है। सो आई होप कि आप लोग को ये example 5.1 अच्छे से समझ में आया होगा और इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग 5.2 को डिस्कस करेंगे। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching my video, have a nice day.